हलो फ्रेंट्स आज में आपको इस वीडियो में साउथ के सुपरेश्टा प्रभास और बॉलिवूर्ड की एक्ट्रस कृति सेनन की अपकमन फिल्म आदिपुरुस से जोड़ी एक अब्डेट के बारे में बताने वाली हूँ तो फ्रेंट्स करीब चार महीने पहले अक्टूबर 2022 को फिल्म आदिपुरुस का टीजर रिलीस हुआ था टीजर के रिलीस होते ही सभी लोग इसका विरोध करने लगे आदिपुरुस के टीजर को हर तरफ से ट्रोल किया जाने लगा लोग सोसल मीडिया पर पी अफेक्स का परान बताया जाहिड सी बात है कि लोगों के रियक्शन से हमें परिशान हुई क्योंकि हमें उनकी उम्मीद नहीं थी लेकिन मुझे लगता है कि मेकर्स ने उसी सही ढंग से लिया लोगों से मिलने वाले फीडबेक को जरूर सुनना चाहिए आप उसे सुनिया और ते कीज कोसिस कीजिए वहीं आपको बताते चले तो प्रभास की आदिपूरुस का हर कोई बड़ी बेसबरी से इंतसार कर रहा है हाला कि आदिपूरुस के अलावां प्रभास की दो और ऐसी फिल्में हैं जिसके लिए फैंस काफी बेताब हैं दरहसल उस मामले में के डिरेक्टर प प्रभास की तबियत बहुत ज्यादा खराब है और वह हास्पीटल में एटमीड है लेकिन फैंस को काफी ज़्यादा उमीद है कि प्रभास जल्द ही अपने काम पर वापसी कर सकते हैं आपको बताते चले तो आदिपूरुस को बॉलीवूड की अब तक की सबसे महगी फिल है फिल्म का बजट 500 करोड है इसमें प्रभास की साथ कृती सेनन और सनी सिंग भी एहम किरतार में है फिल्म का निर्देशन ओम राउत ने किया इससे पहले ओम तानह जी जैसे सूपर हिट फिल्म बना चुके हैं तो फ्रेंट्स प्रभास और कृती सेनन की अपकमिंग फिल प्रेंट करेंट um